सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन चंडिगड की SSP निलांबरी जगदाले ने MH1 प्राइम से खास बातचीत की और कहा कि करफ्यू के दोरान कानून विवस्था को लेकर सतरक्ता बढ़ती जा रहे है साथ ही जरूरत मंदों के रहने और खाने पर भी ध्यान दिया जा रहे है हमारे साथ इस वक्त चंडिगड की SSP निलांबरी जगदाले हैं हम साथ बातचीत करेंगे मैं गुर्दवारा जो है आप लंगर की देखरे करने आई हैं कहीं इस वक्त समाजी कारें के भी अधिक जुरूरत है बिलकुल बिलकुल चंडिगड में जो है कई ऐसे इलाके है जो बहुत गरीब लोग है या जो दिहाडी दार थे मजदूर थे तो उनका रोजगार इस वक्त चीना गया है ये करफ्यू और लॉकडाउन के वज़े से तो हमारी कोशिश यही है कि हमारी जो ड्यूटी है लॉएंड ओर्डर को मिंटेन रखने की पर उसके साथ साथ ही जो है शहर में कोई भी भूखा ना सोय सबको जो बेसिक मिनिमम जरूरत है वो जरूर मिले इसमें पूरी सकती बरती गई है जी हमारे मानियोग प्रधान मंतरी जी ने भी डायरेक्शन दी थी हमारे ओनरेबल गवर्नर सहाब जो है पंजाब और एड्मिनिस्टेटर यूटी उनकी तरफ से भी दिशा निर्देश जो है वो जारी हुए थे और हमारे डीजीपी करना और उसी की बदोलत जो है हम सक्सेस्फुली यहां पर इस कर्फ्यू को एंफोर्स करवा पा रहे हैं और आप ही तक मैं बताना चाहूंगी कि जिन लोगों ने इसको कर्फ्यू को ब्रेक करने की कोशिश किया 100 से उपर लोगों पे FIR दर्ज हो चुकी है और 35,000 के करीब वहिकल्स राउंड अफ हो चुके नौसो से जादा गाडिया वहिकल्स इंपाउंड हो चुके साड़े 6,000 के करीब लोग राउंड अफ किये जा चुके है तो मैं बताना चाहूंगी आपके माध्यम से भी लोगों को अपील करना चाहूंगी कि यह गाइड लाइन्स का पाल होती हूं कि यह सबसे पहले अपना ख्याल रखे अपनी फैमिली का ख्याल रखे क्योंकि जब यह खुद स्वस्त रहेंगे तभी जाकर जो है यह पबलिक के लिए कुछ कर पाएंगे चंदिगर में कई लोगों को करेंटें किया गया है उनकी देखरें उनको कैसे चेक किया तो इदर में जाएंगे चंदिगर के लोगों से कहीना कहीं अपील किया कि सेफ रहें और पुलिस जवानों का भी जो लगाता ड्यूटी पर है पुलिस जवान उनका भी कहीना कहीं होसला अफजाई करती नजर आएंगे लिलांपरी जगता ले कैमरामन आमर सिंग के साथ द